नमस्कार मित्रों, माता रानी की जय हो। माता रानी सबका भला करे, सबका जीवन हंसी खुशी व्यतीत हो। माता रानी सबकी झोली में खुशियां भरे। इसी मनोकामना के साथ आज हम फिर हाजिर हैं आपके लिए एक और vashikaran video लेकर। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बेल के पत्तों से कैसे होता है vashikaran. तो चलिए शुरू करते हैं। मित्रों, शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, साथ ही वीडियो को लाइक करें ताकि वीडियो चैनल पर आने वाली सभी तांत्रिक वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। और इसके अलावा अगर आपके जीवन में कोई और प्रॉब्लम है जिसका अनगिनत उपायों के बाद भी आप समाधान नहीं कर पा रहे हो तो आप हमें बेझिझक संपर्क करें। आपकी हर समस्या को जड़ से ख़त्म किया जाएगा और आपके जीवन को फिर से खुशहाल बनाया जाएगा। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। नमस्कार मित्रों, अब बात करते हैं विधि के बारे में। तो विधि में सबसे पहले जान लेते हैं समय। तो समय होगा मित्रों, सोमवार का दिन होगा। रात्रि साढ़े ग्यारह से बारह के बीच आपको ये उपाय शुरू करना है। पक्ष होगा शुक्ल पक्ष। महीने में दो पक्ष होते हैं, कृष्ण पक्ष, शुक्ल पक्ष। आपको ये उपाय शुक्ल पक्ष में शुरू करना है। ग्यारह दिन का पूरा उपाय होगा। मित्रों सुन लीजिए, सोमवार के दिन से आपको ये उपाय शुरू करना है रात्रि साढ़े ग्यारह से बारह के बीच में। शुक्ल पक्ष होगा और ग्यारह दिन का पूरा उपाय होगा। अब मित्रों बात करते हैं विधि की। तो विधि में सबसे पहले पहले दिन आपको किसी भी बेल के पेड़ से एक पत्ता बेल का तोड़ के लाना है। ये आप काम सूरज ढलने से पहले करोगे पहले दिन। उसके बाद रात्रि साढ़े ग्यारह से बारह के बीच में आपको ये उपाय शुरू करना है। सोमवार के दिन रात्रि साढ़े ग्यारह से बारह के बीच में रात्रि आपको सबसे पहले एक आसन बिछाकर पश्चिम की ओर मुख करके बैठना है। और फिर आपको मैं जो सामग्री बताऊं वो सामग्री लेनी है। बेल का पत्ता जो आप तोड़ के लेके आए थे वो, एक लौंग और एक रक्षा सूत्र, जिसे आम भाषा में कई क्षेत्रों में मोली भी बोला जाता है। ये तीन सामग्री लेनी है। सबसे पहले उस बेल के पत्ते में आपको वो लौंग डालना है और उस पत्ते को गोल गोल घुमाकर चारों तरफ से बंद करके उसके ऊपर थोड़ी मोली बांध लेनी है। ये करने के बाद आप उसको अपने सीधे हाथ में लोगे। सीधे हाथ में लेने के बाद आपको उसे अभिमंत्रित करना होगा। मित्रों ज्ञात रहे, ये मन ये जो उपाय है, ये उपाय किसी को आकर्षित करने के लिए होगा।
तो मित्रों ध्यान रहे कि मैं इसमें आपको अभिमंत्रित कराऊंगा तो मंत्र बुलवा रहा हूँ, मंत्र में कोई गलती ना हो, मंत्र एकदम सही बोलोगे तभी कार्य एकदम सही होगा। क्योंकि तंत्र में तंत्र सभी काम करता है जब उसका मंत्र सही काम करे। तो मंत्र सुन लीजिए, मंत्र है ओम शिव कैलासी बेलपत्रम त्रिनेत्र स्वामी सामने वाले का नाम आकर्षणम प्रदान कुरु भवंतु। फिर से सुन लीजिए मित्रों, मंत्र है ओम शिव कैलासी बेलपत्रम त्रिनेत्र स्वामी सामने वाले का नाम आकर्षणम प्रदान कुरु भवंतु। पाँच सौ इक्यावन बार आपको इस मंत्र का जाप करना है, उसको अपने सीधे हाथ में लेकर उसके बाद आपको उसे अपने पास लेकर सो जाना है। रात में सिरहाने के नीचे रख के सो जाइए। फिर अगले दिन उठते ही नहा धोकर अपनी पूजा पाठ करने के बाद आपको दूसरे दिन यह जो आपने बेलपत्र में जो लौंग और ये बेलपत्र ले रखा है, छोटी सी पोटली मानिए हो गई है, उसे आप किसी भी शिव मंदिर में जाकर जलाभिषेक के साथ शिवलिंग पर अर्पित कर दीजिए। इसी के साथ ये दूसरे दिन का सुबह का कार्य समाप्त हो जाएगा। उसके बाद दूसरे दिन शाम होने से पहले एक और बेलपत्र तोड़ के लेके आइए, बेल का पत्ता तोड़ के लेके आइए और शाम रात्रि साढ़े ग्यारह बजे फिर से यही उपाय आपको करना है। एक और लौंग लेना है, उस बेल के पत्ते में डालना है और रक्षा सूत्र से बांधना है और उसे फिर से अभिमंत्रित करना अपने सीधे हाथ में लेकर। तो मित्रों मंत्र बोलना है। मंत्र ये है कि ओम शिव कैलासी बेलपत्रम त्रिनेत्र स्वामी सामने वाले का नाम आकर्षणम प्रदान कुरु भवंतु। मित्रों पाँच सौ इक्यावन बार जाप करना है आपको इसका। एक पाँच सौ इक्यावन बार जाप कर लेने के बाद आप आपको इस बेल के पत्ते और लौंग को अपने पास रखकर सो जाना है। तीसरे दिन आपको फिर से ये बेल का पत्ता और लौंग जो आपने बांध रखा है उसको वापस शिवलिंग पर अर्पित करके आना है। उसको अर्पित कर लेने के बाद वापस अपने काम में लग जाना है और शाम होने से पहले फिर से एक और बेल का पत्ता तोड़ लेना है। यह कार्य आपको अगले ग्यारह दिनों तक करना है। रोज़ एक बेल का पत्ता तोड़ना है, उसे रोज़ लौंग में लपेट कर बांध कर उसे अभिमंत्रित करना है और अगले दिन शिवलिंग पे चढ़ा के आ जाना है। ग्यारह दिन का कार्य कंप्लीट होने के बाद बारहवें दिन जब आप शिवलिंग पर ये बेल का पत्ता चढ़ा के आए, तब जलाभिषेक की जगह वहाँ दुग्धाभिषेक करें। ये कार्य कर लेने के बाद आपका उपाय यहीं समाप्त हो जाएगा। आपने अपना उपाय पूरा कर लिया है और अगले तीन दिनों में आपको रिजल्ट मिलेगा। पर मित्रों ध्यान रहे, अगले तीन दिनों तक आपको जहाँ से आपने ये बेल के पत्ते तोड़े थे उस पेड़ को कच्चे दूध से सींचना होगा।
मित्रों, याद रहे, उसी पेड़ को कच्चे दूध से सींचना होगा जहाँ से आपने बेल के पत्ते तोड़े हैं। ये कर ले, इन्हीं तीन दिनों के भीतर भीतर आपको आपके परिणाम मिल जाएंगे। जिस व्यक्ति को आप चाहते हो, जिसके लिए आप ये कर रहे हो, वो आपकी तरफ पूरी तरह से आकर्षित हो जाएगा और आपके अंदर इतना आकर्षण आ जाएगा कि आप उसको अपनी तरफ पूरी तरह मोहित कर लोगे। तो मित्रों, ध्यान रहे, विधि सही से करें, विधि करने की नीयत गलत ना हो, क्योंकि गलत नीयत से किया गया कार्य बेहद ज़्यादा नुकसानदेह और बेहद ज़्यादा हानिकारक हो सकता है और विधि में की गई गलती आपके लिए बहुत बड़ी गलती साबित हो सकती है। मित्रों, ध्यान है इस चीज़ का कि गलत नीयत से बिल्कुल भी ना करें और विधि में भी गलती बिल्कुल भी ना करें। गलती के लिए हम बार बार समझा रहे हैं आपको कि विधि में कोई गलती ना हो, इस चीज़ का ध्यान रहे। आप ज़रूर, आप अगर विधि सही से करोगे तो आप ज़रूर सफल होगे, हमारी मनोकामनाएं हैं। मित्रों, विधि को लेकर अगर आपके मन में कोई शंका या सवाल है या आपके जीवन में कोई प्रॉब्लम है जिसने आपके जीवन को अस्त व्यस्त कर रखा हो और अनगिनत उपायों के बाद भी आप समाधान नहीं कर पा रहे हैं, तो आप हमें बेझिझक संपर्क करें। आपकी हर समस्या को हल किया जाएगा। और अगर विधि करते वक्त आपसे कोई गलती हो गई है तो घबराइए मत, आप हमें संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। इसी के साथ जय माता दी मित्रों, माता रानी सबका भला करे, सबकी मनोकामना पूरी हो। मित्रों, अगर आप भी माता रानी को मानते हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि चैनल पर आने वाली सभी तांत्रिक वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। स्क्रीन पर चल रही ज्योतिष से बदले बदले जीवन की पिक्चर को प्रेस करें, आप हमेशा के लिए हमारे साथ जुड़ जाएंगे। जय माता दी।